हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma आ गया हूँ सर्वे की सीरीज का अगला लेक्चर लेकर के। अभी तक सर्वे में मैं बहुत सारे लेक्चर आपको अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें आपको इंट्रोडक्शन समझा चुका हूँ, चेन सर्वेइंग समझा चुका हूँ और लेबलिंग मैंने ख़त्म कर दिया है पूरी तरह से पढ़ा के। और अब आपका हम लोग का जो टॉपिक आज का होगा वो होगा हम लोग का Compass Surveying, ठीक है, Compass Surveying. अब Compass Surveying में क्या है जरा ध्यान से समझिएगा, आप लोगों को पूरी बात समझ में आ जाएगी। अभी ये चेन सर्वेइंग आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो चेन सर्वेइंग में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आपके सामने क्या आई? अगर आप अभी तो पढ़ रहे हैं तो प्रॉब्लम मैं कह रहा हूं तो आ रही है, मतलब मैंने कहा कि प्रॉब्लम आई तो आपने सोचा होगा मुझे तो कोई प्रॉब्लम आई ही नहीं, क्योंकि हमने तो किया ही नहीं। फील्ड में जब आप करने जाएंगे बंधु ना, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम सर्वे में है जो चेन सर्वेइंग है उसमें कि पूरे फील्ड को ट्रायंगल में जब आप बांटने लगते हैं तो किनारे किनारे के लाइनों का तो आपने चलिए मेजरमेंट लिया किसी तरह से, लेकिन बीच के भी लाइनों का मेजरमेंट लेने के चक्कर में लीनियर मेजरमेंट बहुत ज्यादा बढ़, बढ़ जाती है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। कौन? लीनियर मेजरमेंट। किसमें? चेन सर्वे में। तो चेन सर्वे की डिमेरिट क्या है? चेन सर्वे में बहुत ज्यादा लीनियर मेजरमेंट हो गया था, जिससे बचने के लिए अब हम चाहते थे कि हमें किसी तरीके से एंगल भी मिल जाए, एंगल मापने की भी व्यवस्था हो जाए। अब कैसे कि आप जब भी कोई शेप बनाते हैं, कोई बाउंड्री तय करते हैं, तो एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, दूसरे से तीसरे जगह जब उसको कागज पे प्लॉट करते हैं तो दोनों लाइंस के बीच का एंगल अगर आपको मालूम रहे तो उस एंगल की मदद से आप जल्दी प्लॉटिंग कर सकते हैं, ठीक है। चेन सर्वेइंग में क्या अलाउ नहीं था? लीनियर, एंगुलर मेजरमेंट्स अलाउ नहीं थी, लेकिन कंपास के थ्रू आप ये काम अब आसानी से कर सकते हैं कि आप एंगुलर मेजरमेंट भी ले सकते हैं। लेकिन एक चीज का विशेष ध्यान रहे कि कंपास से डायरेक्ट एंगल किन्हीं दो जगहों का नहीं मापा जा सकता। कंपास कभी भी एक लाइन इस तरीके से है, दूसरी लाइन इस तरीके से है, तो इनके बीच का एंगल मापने की अलाउंस अभी भी नहीं मिली आपको। किसके मदद से? कंपास। कंपास क्या कर सकता है? कंपास किसी चीज की डायरेक्शन माप सकता है। अब एंगल और डायरेक्शन में क्या फर्क होता है, ठीक है, इनके बारे में जरा सा बात कर लेते हैं। देखिए, कोई भी दो लाइन हो, अगर इस तरीके से लाइन है मान लीजिए एक और दूसरी, तो इनके बीच में दो लाइंस के बीच का जो झुकाव होता है, यानी measurement of slope of two lines और plane is called an angle. मतलब angle is the measurement of the slope between two lines और टू प्लेन्स is angle. तो ये यहां पर जो है वो क्या है, एक तरह का एंगल है। लेकिन अगर कोई एक ही लाइन इस तरीके से हो तो वो एंगल बनाएगी नहीं बनाएगी, लेकिन वो नॉर्थ से, नॉर्थ या फिर किसी रेफरेंस डायरेक्शन से, देखिए अगर एक दिशा पहले से रेफरेंस है, मतलब एक हमने यहाँ पे रेफरेंस ले लिया, इस रेफरेंस से इसका सबका, अगर कोई लाइन ऐसे जा रही है, कोई लाइन ऐसे जा रही है, तो सबका इससे कोई ना कोई एंगल तो बन ही रहा है सबका। ये सारी लाइंस का देखिए ये इसका कितना एंगल बना थीटा वन, इस, इसका कितना एंगल बना थीटा टू, और अगर इसका लेंगे तो थीटा थ्री। मतलब एक डायरेक्शन पहले से फिक्स है जिससे किसी लाइन का झुकाव अगर हम माप लें तो वो उसका डायरेक्शन कहा जाता है, ठीक है ना। अब एंगल का मतलब होता है किन्हीं भी दो लाइन और प्लेन के बीच का मेजरमेंट हो स्लोप का, और डायरेक्शन या फिर जो उसकी अभी यहाँ पे हम एक शब्द यूज करेंगे बियरिंग का। तो बियरिंग क्या होती किसी लाइन की, एंगल मतलब स्लोप का मेजरमेंट कहीं भी दो लाइनों के बीच या दो प्लेन के बीच, जबकि बियरिंग, बियरिंग मतलब किसी खास दिशा से किसी लाइन का झुकाव, किसी खास दिशा से किसी लाइन का झुकाव, उनको बियरिंग कहते हैं। तो कंपास क्या मापता है, एंगल या बियरिंग? तो आप हमेशा कहेंगे जो ये मापता है कंपास वो क्या मापता है, बियरिंग। अब यहाँ से एक शब्द हमारे पास आ गया कि बियरिंग। बियरिंग को तो आपने समझ ही लिया कि किसी खास दिशा से लाइंस का जो झुकाव होता है वो बियरिंग होती है, लेकिन वो खास दिशा क्या कहलाती है, जिस खास दिशा से मेजरमेंट लिया जाता है वो खास दिशा क्या कहलाती है, उस दिशा को हम लोग कहते हैं मेरिडियन। उस दिशा को हम लोग क्या कहते हैं, मेरिडियन। अब यहाँ पर एक चीज समझिएगा कि अब ये मेरिडियन क्या है, तो देखिए कंपास शब्द जो, जो अपने आप में है ना, उसका बिना मैग्नेट के अस्तित्व ही अधूरा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा मेरिडियन जो होते हैं, मेरिडियन का मतलब होता है, एक जनरल इसका डेफिनेशन दे दूं मैं तो मेरिडियन किसी भी संदर्भ दिशा को कहते हैं, ठीक है। मेरिडियन मतलब होता है reference, reference direction is called meridian, ठीक है, रेफरेंस डायरेक्शन, ठीक है। तो मेरिडियन कितने टाइप के इस टाइप से होते हैं, जो रेफरेंस डायरेक्शन को मेरिडियन कहते हैं। रेफरेंस मतलब संदर्भ दिशा, जिसकी, अ, सं-, जिसको एक, अ, निश्चित मानते हुए किसी चीज का झुकाव या दूसरी दिशाओं का जानकारी लिया जाता है उसको मेरिडियन बोलते हैं, ठीक है। एक संदर्भ दिशा को मेरिडियन बोलते हैं। अभी मेरिडियन कितने टाइप के हो सकते हैं, कौन-कौन से होते हैं, तो पहले जो होता है हम लोग का वो होता है true meridian, true meridian. True meridian क्या होता है, दूसरा हम अभी सबके बारे में बता, दूसरा होता है हम जो, जो लोग हम लोग का वो होता है मैग्नेटिक मेरिडियन, मैग्नेटिक मेरिडियन। और तीसरा होता है हम लोग का आर्बिट्रेरी मेरिडियन, आर्बिट्रेरी मेरिडियन, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज समझिएगा, यहाँ पर आपने किया क्या, ट्रू मेरिडियन का मतलब क्या होता है, हमारा जो ये पृथ्वी का ये, ये पृथ्वी जो हमारी ऐसे है, उसमें जो नॉर्थ डायरेक्शन है ना, बिल्कुल यहाँ से जाता हुआ नॉर्थ डायरेक्शन, जो कि पूरे पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देता है, किसी भी पृथ्वी के किसी बिंदु से होता हुआ एक काल्पनिक तल, और वो वैसा तल होना चाहिए, वैसा मैं इसकी डेफिनेशन आपको बोल के सुना देता हूं, हिंदी में आपके बुक में जो लिखा है वो भी समझ लीजिए।
लिखा है कि पृथ्वी के किसी बिंदु से होता हुआ और सत्य उत्तर दक्षिण ध्रुवों से पारित होता हुआ काल्पनिक तल जो दिशा दिखाता है वो सत्य यामोत्तर या ट्रू मेरिडियन होती है। यानी an imaginary plane passes through a point on earth surface and which should also pass from true north and true south, and the direction shown by this plane is called true meridian. यानी ट्रू मेरिडियन क्या होता है? एक दिशा, एक दिशा किस तरफ, जो एक किसी पॉइंट से होके जाए, इधर से भी जाता ना तो फिर नॉर्थ साउथ की तरफ ही जाता, कहीं से भी जाए वो जाएगा नॉर्थ और साउथ से होते हुए। तो ऐसा कोई प्लेन जो पृथ्वी के किसी पॉइंट को टच कर रहा हो और निकल जा रहा हो नॉर्थ और साउथ की तरफ, उस प्लेन को हम लोग कहते हैं, या वो प्लेन जो डायरेक्शन दिखाता है उस डायरेक्शन को हम लोग कहते हैं the direction of true meridian. ठीक है, अब कहेंगे कि sir direction of true meridian north south से होके जाता है। ठीक है, अगर हम उसकी जगह पे ट्रू की जगह पर हम मैग्नेटिक की बात कर लेते हैं तो मैग्नेटिक मेरिडियन क्या है? आप कभी दिशा ज्ञात करने के लिए या दिशा निकालने के लिए चुंबक का सहारा लिए हैं। मैग्नेट को अगर फ्रीली सस्पेंडेड कर दिया जाए, यानी पूरी तरह से बीच में इस तरह से मैग्नेट को हमने लटका दिया, तो ये मैग्नेट का एक प्रॉपर्टी होता है कि वो बिल्कुल नॉर्थ साउथ में क्या होता है, लटक जाता है। अपना जो पोल है, क्योंकि मैग्नेट में पोल होता है और वो पोल नॉर्थ साउथ में बिल्कुल पूरी तरह से क्या होता है, सेट हो जाता है। ठीक है, लेकिन अंतर होता है, जो एक्चुअली नॉर्थ साउथ होता है उससे थोड़ा सा सुई जो है, ये जो निडल बनी होती है या कोई मैग्नेट होता है, वो डिस्टर्ब हो सकता है थोड़ा सा। जैसे नॉर्थ साउथ अगर बिल्कुल ऐसे इस तरीके से है नॉर्थ साउथ, तो ये हल्का सा ऐसे या ऐसे हो सकता है। इसके पीछे का रीजन होता है, ठीक है ना, क्या होता है मैग्नेटिक डिक्लिनेशन एक टर्म आएगा उसमें समझ लेंगे, या ऐसे आप समझ सकते हैं कि जो पृथ्वी को बराबर बराबर दो भागों में बांटा गया तो बिल्कुल सही है, नॉर्थ साउथ बराबर बराबर बंट गई पृथ्वी दो भागों में। लेकिन कई बार पृथ्वी के अंदर जो उसके कोर में और जो उसका मेंटल पोर्शन है उसमें ना लगातार दिक्कत होती है, लगातार हलचल। पृथ्वी अंदर से क्या है, अस्थिर है, बाहर से तो आप क्रस्ट वाले लेवल पे हैं, तो अंदर से पृथ्वी अस्थिर है, जिसकी वजह से उसके मैग्नेटिक फील्ड में फ्लक्चुएशन होता रहता है। तो जो पृथ्वी का मैग्नेटिक फील्ड है ना वो फ्लक्चुएट होता रहता है। कैसे, इसको इस तरीके से समझिएगा कि ये जो हमारा, ये यहाँ पे समझिए कि अगर ये हमारा इस तरह से ग्लोब है, ठीक है, ऐसे ऐसे ग्लोब है हमारा, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ, थोड़ा सा झुका हुआ है, समझ ही रहे होंगे, अर्थ झुकी हुई होती है। तो यहाँ से जो मैग्नेटिक, ये पूरा मैग्नेट माना जाता है कि हमारी पृथ्वी एक मैग्नेट की तरह ट्रीट करती है। तो जब भी हम कोई मैग्नेट इसके ऊपर ऐसे लटकाएँगे ना, मान लीजिए इसके ऊपर हमने कोई ऐसे मैग्नेट लटका दिया, ऐसे हमने कोई मैग्नेट इसके ऊपर ऐसे लटकाया ऊपर से, तो मैग्नेट जो है इस तरह से सस्पेंड हो जाता है, लेकिन कभी-कभी ऐसे डिस्टर्ब होता है। इसके डिस्टर्ब होने का रीजन क्या होता है, कभी-कभी इसके अंदर ना, पृथ्वी के अंदर हलचल मचती है तो उसका जो मैग्नेटिक फील्ड है ना वो फ्लक्चुएट होता है, तो फ्लक्चुएशन की वजह से ये मैग्नेट में हलचल होती है। तो कोई मैग्नेट एट ए टाइम, और वो हलचल मान लीजिए आज मैग्नेट ऐसे है, कल हो सकता है ऐसे हो जाए, ऐसे हो जाए, तो जो मैग्नेट दिखाता है नॉर्थ साउथ, मैग्नेट एक नॉर्थ साउथ दिखाएगा और एक एक्चुअली नॉर्थ साउथ है, तो जो एक्चुअल है वो ट्रू मेरिडियन यानी सही नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन है, जबकि जो मैग्नेट द्वारा दिखाई गई है वो मैग्नेटिक मेरिडियन है। कभी-कभी दोनों बराबर हो सकते हैं, हो सकता है कभी-कभी कि मैग्नेट वाला उससे क्या हो जाए, डिफर हो जाए। हमेशा ध्यान रखिएगा ट्रू मेरिडियन बिल्कुल फिक्स होता है अपनी जगह पर, जबकि मैग्नेटिक मेरिडियन अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में फ्लक्चुएशन होने की वजह से कभी-कभी इसकी डायरेक्शन क्या होती है, चेंज होती रहती है। ये नहीं कि पलट जाएगा, हल्का फुल्का फ्लक्चुएट करेगा, दाएँ बाएँ हो सकता है, ठीक है। इसका रीजन यही है कि पृथ्वी के अंदर से इधर से ना जो मैग्नेटिक लाइंस होती हैं वो ऐसे निकल के चलती हैं, उनकी डायरेक्शन कैसे होती है, ऐसे निकलती है, मतलब नॉर्थ टू साउथ जाती हैं। और पृथ्वी के अंदर, गोले के अंदर इनकी दिशा कैसी होती है, इनकी दिशा देखिए यहाँ से नॉर्थ टू साउथ चल रही है कि नहीं, ऐसे नॉर्थ से साउथ जा रही है, लेकिन अंदर पृथ्वी के अंदर साउथ टू नॉर्थ जा रही है। हमेशा ध्यान रखिएगा पृथ्वी का जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो बाहर से नॉर्थ टू साउथ होता है, जबकि अंदर से साउथ टू नॉर्थ होता है। अब ये बताइए, अगर आप चुंबक लेके पृथ्वी पर खड़े हैं और ये पृथ्वी का नॉर्थ वाला हिस्सा है, ये साउथ वाला, तो जो निडल या मैग्नेट आप लटकाए हैं, मैग्नेट का ये जो सिरा होगा वो कौन सा, मैग्नेट के दो पोल होते हैं, किसी भी चुंबक में दो पोल यानी दो ध्रुव होते हैं, तो एक पोल और दूसरे पोल, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल होता है। तो बताइए नॉर्थ पोल किधर जाएगा, नॉर्थ पोल नॉर्थ की तरफ नहीं जाएगा, निडल का ये वाला साउथ पोल होता है और निडल का ये वाला क्या होता है, नॉर्थ पोल होता है। इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा कि साउथ पोल निडल का उधर हो जाता है और नॉर्थ पोल इधर हो जाता है। तो जो मैग्नेटिक निडल के द्वारा डायरेक्शन दिखाई जाती है वो डायरेक्शन को हम लोग क्या कहते हैं, मैग्नेटिक मेरिडियन, ठीक है। और हमारे लिए यही सबसे ज्यादा हम मेजर भी कर पाते हैं। हम किसी भी लाइन की डायरेक्शन कंपास की मदद से मापते हैं और कंपास में लगी होती है मैग्नेटिक निडल। तो बेसिकली हम कौन से मेरिडियन को ज्यादा यूज करते हैं, मैग्नेटिक मेरिडियन को। हालाँकि आपने पढ़ा कि इसमें थोड़ी गलती होती है, लेकिन ऐसा हम लोग काम करेंगे कि इसमें गलती कम से कम हो, या फिर अगर मालूम है तो उस गलती को सुधारा भी जा सकता है। लेकिन ट्रू मेरिडियन से बार-बार रीडिंग को लेना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि ट्रू मेरिडियन निकालने के लिए आपको जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन लेने पड़ेंगे, ठीक है ना। इसको इसके लिए खगोलीय प्रेक्षण लेने पड़ते हैं, ये आसानी से नहीं निकल पाता है, ठीक है। इसको पृथ्वी के मैग्नेटिक फील्ड से हट करके किसी ऊपर अंतरिक्ष या स्पेस के थ्रू या सूर्य की सनलाइट के थ्रू इसको निकाला जा सकता है। मैं बता सकता हूं लेकिन आपके सिलेबस का नहीं है, इस वजह से रहने दीजिए। इसको सनलाइट की मदद से आप आसानी से निकाल सकते हैं ट्रू नॉर्थ को, लेकिन जब मापना पड़ेगा तो मैग्नेटिक मेरिडियन का यूज होता है, ठीक है। तो आपने देखा कि कोई भी लाइन की डायरेक्शन मापने के लिए हम नॉर्थ का सहारा लेके इधर दाएं या बाएं नॉर्थ से कितना डिग्री है तो वही उसकी बियरिंग हुई। जैसे नॉर्थ अगर आपका यहां पर है और कोई लाइन नॉर्थ से कुछ झुकी हुई है, सपोज करिए ओ है और ये एन नॉर्थ है और ये पी है, तो ओपी लाइन अगर 30 डिग्री झुका है किससे, नॉर्थ से, तो what is the bearing of line OP, that will be equal to 30 degree. अभी बातें बहुत सिंपल सिंपल मैं समझा रहा हूं, इसमें बहुत सारी चीजें हैं जिनको अभी धीरे धीरे वन बाय वन समझेंगे हम लोग, ठीक है। तो हमने देखा कि अगर ये ट्रू नॉर्थ होता यानी ट्रू मेरिडियन होता तो जो ये बियरिंग होती ना वो भी ट्रू बियरिंग होती। जैसे मेरिडियन तीन है ना, true meridian, magnetic meridian, arbitrary meridian, तो उन्हीं के संलग्न, उन्हीं के साथ में ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग और आर्बिट्रेरी बियरिंग, तो तीन तरह की बियरिंग भी हुई, ठीक है। तो मेरिडियन जैसे जैसे होंगे उन्हीं से मापा गया एंगल वो बियरिंग भी बताएगा। बियरिंग मतलब angle which was made by a reference direction, a reference direction is nothing but meridian. तो अब मेरिडियन में आपने ट्रू समझ लिया, true meridian that means true meridian is the direction shown by a imaginary plane which passes through a point on the earth surface and which should also pass from true north and true south. तो इस तरीके से हमने समझा कि ट्रू और मैग्नेटिक भी आपने समझ लिया कि magnet, the direction which is shown by a freely suspended magnet, the direction which is shown by freely suspended magnet. लेकिन आर्बिट्रेरी मेरिडियन क्या है, what is mean by arbitrary? Arbitrary शब्द का जनरल मतलब होता है स्वेच्छा से, स्वैच्छिक यामोत्तर, इसको हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। तो आर्बिट्रेरी मेरिडियन का मतलब होता है हम नॉर्थ से ना लेके हमने अपनी एक डायरेक्शन खुद से कोई भी मान ली कि सपोज मेरे लिए ये एक मैग्नेटिक डायरेक्शन है, this is not the north but this one is assumed by a person और अ सर्वेयर, किसी भी सर्वेयर और पर्सन के द्वारा इसको एज्यूम कर लिया गया है, ठीक है, कि यही डायरेक्शन को हम रेफरेंस मान के इन्हीं से सारे लाइंस का निकालेंगे डायरेक्शन, ठीक है। तो इस तरह का जो सेल्फ मेड मेरिडियन होता है उसको हम लोग आर्बिट्रेरी मेरिडियन कहते हैं, and the bearing which is measured from arbitrary meridian is called arbitrary bearing. तो आपने ये समझ लिया होगा कि वो बियरिंग जो आर्बिट्रेरी मेरिडियन से मापी जाती है उसको आर्बिट्रेरी बियरिंग कहते हैं। तो I hope meridian और बियरिंग आपको समझ में आ गया। अब कहेंगे सर हम इन डायरेक्शन को माप के क्या करेंगे, तो हमेशा ये ध्यान रखिएगा कंपास की मदद से आप केवल और केवल डायरेक्शन मापेंगे और उन्हीं डायरेक्शन की मदद से एंगल बाद में निकल जाएगा। जैसे एक सिंपल से एग्जांपल के तौर पे समझिए, जैसे मान लीजिए ये लाइन ओपी है और एक ये लाइन ओ क्यू होती, ठीक है ना। अब हमें एंगल मालूम करना होता ये, जैसे कि बताइए बताइए पी ओ क्यू एंगल क्या होगा, तो आप कहते कि सर पी ओ क्यू कंपास नहीं माप सकता है, लेकिन कंपास माप सकता है किसको, इस एंगल को। सपोज करिए थीटा वन है और ये वाला एंगल थीटा टू है, ठीक है। तो थीटा टू सपोज करिए कि 120 डिग्री है, इसको आपने कहा सर 30 और इसको कहा 120, तो बताइए कितना होगा, तो कहेंगे 120 माइनस थर्टी, यानी आप कहेंगे ये एंगल 90 डिग्री होगा। नहीं समझे बात को, ये बड़े वाले डायरेक्शन, इसका डायरेक्शन पता है 120, इसका डायरेक्शन पता है 30, तो इन दोनों के बीच का एंगल कितना हो जाएगा 90। बात समझ में आ रही है? मतलब डायरेक्शन का मेजरमेंट ले करके उनकी मदद से हम लोग एंगल निकाल सकते हैं। ये जितना इजी दिख रहा है उतना है नहीं, अभी चीजों को हम लोग समझेंगे धीरे धीरे। अभी बस मैं ये समझा रहा हूं कि compass can only measure the direction and not the angle directly, ठीक है। But we can calculate the angle by the direction given, ठीक है ना। हमें अगर डायरेक्शन दे दिया जाए तो हम उसका एंगल कैलकुलेट कर सकते हैं। I hope things are clear now. अब देखते हैं हम लोग कि what is the system of representing the bearings. देखिए ये रिप्रेजेंट बियरिंग को रिप्रेजेंट करने का क्या-क्या सिस्टम है, ठीक है ना। अब आपको बियरिंग को समझना पड़ेगा कि बियरिंग, हमने बोला कि बियरिंग को दो, अब हम देखिए ये बियरिंग है, बियरिंग क्या है समझ गए हैं, एंगल मेड फ्रॉम मेरिडियन, कोई भी एंगल जो मेरिडियन से बनाया वो बियरिंग है। तो बियरिंग को अगर हम लोग दिखाना चाहें तो दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं बियरिंग को। पहला बियरिंग को दिखाने का तरीका, जैसे किसी चीज को शो करने के अलग-अलग तरीके होते हैं, ठीक है। शो करने का अलग-अलग तरीका का मतलब हुआ, सपोज, अ, आपको ही, आपको कुछ कोई चीज बतानी है, ठीक है, लाइक, अ, मुझे एग्जांपल इस टाइम, अ, सफिशिएंट नहीं दिमाग में आ रहा है, ठीक है। आपको कोई भी चीज बतानी है तो आप उसको दो तरीके से एलेबोरेट कर सकते हैं। जैसे ही यहीं पे समझिए आप इसको, अगर मैं एग्जांपल आता है तो मैं समझा देता हूँ। पहला इसका रिप्रेजेंटेशन हो सकता है होल सर्किल बियरिंग के थ्रू, होल सर्किल बियरिंग के थ्रू इसका रिप्रेजेंटेशन हो सकता है। और दूसरा इसका रिप्रेजेंटेशन हो सकता है आरबी या रिड्यूस्ड बियरिंग के थ्रू, रिड्यूस्ड बियरिंग के थ्रू, ठीक है, रिड्यूस्ड बियरिंग और होल सर्किल बियरिंग। अब ये दोनों टाइप की बियरिंग क्या होती है, देखिए कोई भी लाइन का अगर हमें नॉर्थ ये है और नॉर्थ कौन सा है अभी मत सोचिए, अभी बस सोचिए कि नॉर्थ है। मैग्नेटिक ही हम ज्यादातर बात करेंगे, ट्रू की बात तब करेंगे जब समझाएंगे उसके बारे में तब। अभी मानिए कि नॉर्थ है, नॉर्थ से किसी भी एंगल की, जैसे कोई लाइन ओ है, ओ से हमने, अब ओ से लाइन हमने सपोज करिए इधर एक लाइन निकाली ए, ठीक है, ये कौन सा है ओ ए, तो ओ ए की बियरिंग क्या होगी, तो आप कभी भी एंगल मापना है नॉर्थ तो इधर से मत चले आइएगा मापने, हमेशा किसी भी लाइन की बियरिंग नॉर्थ से जब क्लॉकवाइज मापी जाए, नॉर्थ से क्लॉकवाइज मापी जाए तो उस बियरिंग को हम लोग होल सर्किल बियरिंग कहते हैं। जैसे लाइन ओ ए की बियरिंग थीटा वन है, ठीक है। अब अगर लाइन इस तरीके से होती यहाँ पे, तो इसकी बियरिंग भी हम नॉर्थ से क्लॉकवाइज ही मापते, थीटा टू माप लेते, ठीक है। इसी तरीके से अगर कोई लाइन इधर होती तो अब ये नहीं कि इधर से चले आइए, जाना आपको कैसे है, यहाँ से जाना आपको इसी तरीके से है। सपोज ये थीटा थ्री है और फिर कोई लाइन सपोज करिए इस डायरेक्शन में होती तो फिर आपको ऐसे ही घुमा के जाना है और लाइन का सपोज करिए ये थीटा फोर है। मतलब आपका ये नॉर्थ से theta one, theta two, theta three, theta four, ठीक है। सपोज करिए कि ये इसको हम कोऑर्डिनेट्स में बांट लेते हैं, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। तो लाइन किसी भी कोऑर्डिनेट में रहे उसकी बियरिंग हमेशा अगर नॉर्थ से क्लॉकवाइज मापी जा रही है तो उस तरह से अगर आप दिखाते हैं तो उस बियरिंग को हम लोग होल सर्किल बियरिंग कहते हैं, ठीक है। होल सर्किल बियरिंग में किसी भी लाइन की बियरिंग कहाँ तक हो सकती है बताइए। हो सकता है ऐसे जीरो से कुछ ज्यादा हो और ऐसे घूमते घूमते 360 तक पहुंच जाए। तो होल सर्किल बियरिंग में जो वैल्यू होती है वो जीरो डिग्री से लेके 360 डिग्री तक हो सकती है। होल सर्किल बियरिंग में किसी भी लाइन की बियरिंग जीरो डिग्री से लेके 360 डिग्री तक हो सकती है। तो काफी ज्यादा घुमाव है, जीरो से 360 डिग्री की कोई भी वैल्यू हो सकती है। लेकिन जब बियरिंग को रिड्यूस किया जाए या फिर इसको हम लोग क्यूबी सिस्टम भी कहते हैं, quadrantal bearing system, QB system यानी क्वाड्रेंटल बियरिंग सिस्टम भी कहते हैं, इसी को और में कर सकते हैं हम लोग क्यूबी या क्वाड्रेंटल बियरिंग सिस्टम। क्वाड्रेंटल मतलब चतुर्थांश में। तो आपने होल सर्किल में देखा कि अगर लाइन ओ ए है तो उसकी बियरिंग थीटा वन होगी, जो भी हो 40 50 60 डिग्री जो भी हो, इसका 90 से ऊपर है तो इसका बताइए ये 90 प्लस ना हो गया, ये पूरा ये एंगल थीटा टू क्या है 90 प्लस है। आप बताइए यहां से यहां तक ई तक बनेगा तो यहाँ 90 बनाएगा, यहाँ कितना बनाएगा 180, यहाँ पर 270 और यहाँ पे फिर 0 या 360। तो हर कोऑर्डिनेट में, जैसे हर क्वाड्रेंट में मतलब चतुर्थांशों में अलग-अलग बियरिंग की वैल्यू हो सकती है। क्यूबी में जब यही काम करते हैं हम लोग, मतलब एक तरीका है, अब दूसरा ये भी है, चलिए यहाँ नॉर्थ है, नॉर्थ से यहाँ पर साउथ है, यहाँ ईस्ट है और यहाँ वेस्ट है। अब अगर यहाँ पर नॉर्थ से ए अगर इस डायरेक्शन में होता ए, तो हम लोग इसकी बियरिंग क्या बताते, तो कहते इसको जोन वाइज। देखिए अब ए यहाँ पे है, सपोज करिए यहाँ पे ओ ए है, ये करिए मान लीजिए बी था, ये सी था, डी था, सेम वही कहानी। यहाँ पर हमने बी ले लिया, यहाँ पर एक और लाइन ले लेते हैं सी और यहाँ ले लेते हैं डी। अब इन लाइंस को यहाँ से क्लॉकवाइज मापने की जरूरत नहीं है, किस सिस्टम के थ्रू, इसके, इसके थ्रू, ठीक है। तो इसके थ्रू अगर ए का यहाँ पे थीटा वन है बियरिंग तो ये थीटा वन ही रहेगा पूरा।
लेकिन जब बी को हम मापेंगे तो बी को इधर से नहीं मापेंगे, बी को हम लोग हमेशा साउथ से मापेंगे, ठीक है। मतलब साउथ के नजदीक, ये दोनों साउदर्न जोन है, ये दोनों जो नीचे वाले हैं ना वो साउदर्न जोन है और ये नॉर्दर्न जोन है। मतलब साउथ, साउदर्न जोन में दोनों बेयरिंग, मतलब ये वाली भी और ये वाली भी साउथ से मापी जाएँगी और इधर वाली दोनों नॉर्थ से मापी जाएँगी, ये वाली भी नॉर्थ से और ये वाली भी नॉर्थ से। अब जोन वाइज इनका नाम कैसे हो, जैसे इनका नाम जो होता है इस जोन का, देखिए नॉर्थ ईस्ट है, शुरुआत हमेशा इसकी भी नॉर्थ से हुई है इसकी भी, तो ये नॉर्थ ईस्ट जोन कहा जाएगा, ठीक है। ये वाला बताइए क्या होगा, तो यह नहीं कि वेस्ट नॉर्थ कर दें, ये नॉर्थ वेस्ट जोन कहा जाएगा, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट। इसी तरीके से इसको जब हम लोग कहेंगे तो साउथ ईस्ट कहेंगे और इस वाले को साउथ वेस्ट कहेंगे। बात समझ में आ रही है? North east, north west, south east, south west, ठीक है। तब एंगल यहाँ से दिखाना पड़ता है। सपोज करें हमने बोला कि ये एंगल यहाँ वाला, ये जो एंगल देख रहे हैं नॉर्थ से इधर वाला, अगर हम इस एंगल को कहते हैं कि ये है 40 डिग्री, ठीक है, तो बताइए क्या ये एक्चुअली अगर इस सिस्टम के तहत यहाँ 40 डिग्री होता तो आप इस एंगल को 40 डिग्री बोलते? नहीं बोलते, आप बोलते कि यहाँ से ऐसे पूरा ये एंगल बताना पड़ेगा हमें। तो होल सर्किल बेयरिंग में अगर कोई एंगल ऐसे घूमते हुए जाए और वो हो कितना, 320 डिग्री। 320 डिग्री क्यों लिया बताइए? जब यहाँ से ये 40 है तो इधर से पूरा घूमेंगे 360 और 40 इधर है, तो यानी यहाँ से आप जब 40 डिग्री को माइनस करेंगे 360 में, तो ये जो पूरा ऐसे घूमा है ना, ऐसे ये गोलाई घूमी है पूरी, ये कितनी होगी 320 डिग्री। तो अगर कोई बेयरिंग होल सर्किल के थ्रू 320 डिग्री बता रही है तो रिड्यूस्ड बेयरिंग में वो क्या बताएगी, तो आप ऐसे बोल देंगे कि रिड्यूस्ड बेयरिंग में 40 डिग्री है। अरे तो 40 डिग्री ये भी हो सकता है। इसको बताने का तरीका होता है कि नॉर्थ, इसको इसी बेयरिंग को 320 को अगर दिखाया जाए तो लिखेंगे नॉर्थ 40 डिग्री और वेस्ट। क्यों? क्योंकि 40 डिग्री का एंगल बन रहा है, लेकिन किस जोन में है, नॉर्थ वेस्ट में, यानी नॉर्थ से वेस्ट की तरफ 40 डिग्री, नॉर्थ से वेस्ट की तरफ 40 डिग्री। क्लियर है बात समझ में आ रही है? यानी हम इसी, इसी 320 डिग्री के एंगल को दो तरीके से शो कर सकते हैं। पहला हम बोल सकते हैं कि 320 डिग्री का किसी लाइन की बेरिंग 320 डिग्री है, या फिर हम बोलें कि किसी लाइन की बेरिंग N 40 degree W है। N 40 degree W बोलें चाहे ये बोलें, दोनों का मतलब एक ही है, बस एक होल सर्किल बियरिंग में बताया गया है, यानी WCB system में बताया गया है, दूसरा RB system में बताया गया है। ये WCB system है और ये सिस्टम जो है वो RB system है या QB system है, ठीक है।
तो WCB में भी किसी चीज की बियरिंग दिखा सकते हैं हम लोग, और दूसरी चीज उसकी बियरिंग हम लोग आरबी में भी दिखा सकते हैं। समझ में आ गया सिस्टम ऑफ बियरिंग। एक चीज जान लीजिए, इससे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं आपको कि एक से दूसरे में कन्वर्ट करिए, ठीक है। जैसे इसमें दे दिया है तो इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये बहुत इजी टॉपिक होगा, कैसे हम लोग का, जैसे कई एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आप लोगों ने समझ लिया तो मैं इसको इधर इस तरीके से यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ। देखिए जैसे हम लोगों को फटाफट इसमें मैं लिख लेता हूँ, पहला बोल दिया, जैसे बोल दिया यहाँ पे सपोज करिए बोल दिया 45 डिग्री, ये WCB में सब दिया हुआ है, WCB में इसको इसमें किसमें बदलना हम लोग को, RB में बदलना है, ठीक है। WCB में 45 डिग्री दिया तो बताइए 45 इसी में होगा ना, अगर इसको RB में चेंज करेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे, RB में यहाँ 45 है तो इसका मतलब इधर से 45 यानी N 45 और E, यानी नॉर्थ ईस्ट जोन में नॉर्थ ईस्ट की तरफ 45, सपोज ये थीटा वन 45 है तो हम लोग इधर 45 कहें चाहे इधर से 45 कहें, बात तो एक ही है। दूसरा एंगल सपोज करिए हमने ले लिया 120 डिग्री, अगर 120 डिग्री है तो हमेशा देखिए अब 120 कहाँ चला गया, सेकंड में चला गया कि नहीं, कोऑर्डिनेट जो है सपोज ये फर्स्ट कोऑर्डिनेट, ये सेकंड कोऑर्डिनेट, ये थर्ड और ये क्या होता है फोर्थ, इस तरीके से। तो सेकंड कोऑर्डिनेट नीचे है, सेकंड कोऑर्डिनेट में क्या होगा बताइए, 120 डिग्री है, यहाँ से ऐसे घुमा के 120 डिग्री है, तो इधर से कितना बचा बताइए, ये टोटल कितना है 180, 180 में से ये वाला 120, तो ये कितना बचा, तो आप कहेंगे साउथ से 60 डिग्री ईस्ट की तरफ। क्यों भाई साउथ से 60 डिग्री ईस्ट क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि अगर नॉर्थ से इधर की तरफ जाएँगे हम लोग तो जितना इधर गए हैं और इधर से 180 पूरा है तो 180 में से ये घटा देंगे तो इधर वाला आ जाएगा। I hope चीजें क्लियर है। तीसरा हम लोग का, इसको फार्मूले के रूप में भी मैं आपको लिख के दिखा सकता हूं। देखिए यहाँ पे तीसरा क्या हो जाएगा, तीसरा मान लीजिए हम लोग को दिया है 210 डिग्री, ये थर्ड में क्यों है, क्योंकि 180 ज्यादा, देखिए 90, 180 और इधर 270, तो 180 से 270 के बीच में है थर्ड कोऑर्डिनेट में, तो 210 है ना, यानी 210 का मतलब ये पूरा ऐसे जाके 210 है। तो जब ये पूरा 210 है तो ये इतना कितना होगा बताइए, साउथ से वेस्ट कितना होगा, साउथ से वेस्ट, यही ना थर्ड कोऑर्डिनेट था, साउथ से वेस्ट, साउथ से वेस्ट कितना होगा, तो आप कहेंगे कि ये बचेगा, ये पूरा 210, उसमें से 180 हटा देंगे तो जो बचेगा वही, तो 210 में से 180 हटा देंगे तो साउथ 30 डिग्री और क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। इसी तरह फोर्थ में अगर हम लोग हों 300 डिग्री लिख दिया हमने, 300 डिग्री, तो 300 का मतलब देखिए 270 को पार करके ऊपर चला गया, तो इसका मतलब जब यहां से ऐसे 300 है तो उधर कितना बचा, 360 पूरा होता है, 300 चला गया तो उधर से 60 डिग्री, यानी एन 60 डिग्री W. समझ में आ रही बात? तो इस तरीके से हम चीजों को चेंज कर सकते हैं एक से दूसरे में। उधर ये दिया रहता तो ये भी आप ला सकते थे, ठीक है। ये बहुत इजी है, इसको आप प्रैक्टिस करेंगे आसानी से हो जाएगा। अगर यही एंगल 45 और मिनट में होते, मिनट और सेकंड में, तो भी हम लोग बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर लेते। अब इनसे रिलेटेड बातें, ये तो मैंने बहुत ईजिली समझाने के लिए किया। अगले लेक्चर में हम लोग समझेंगे कि ये मिनट में हो, सेकंड में हो, किसी भी तरीके से हो, हम लोग सारा सब कुछ इसका एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में बदल लेंगे। अभी इसमें से जितना वन बाय वन क्वेश्चन आता जाएगा मैं आपको समझाता जाऊंगा। ये बेसिक था, इसमें हमने क्या-क्या कवर किया टॉपिक में कि कंपास से की जरूरत क्यों है, क्योंकि एंगुलर मेजरमेंट लेने की जरूरत थी, काम को जल्दी करना था। दूसरा हमने समझा उसमें कि बियरिंग मेरिडियन क्या होता है और बियरिंग कितने सिस्टम में मापी जाती है, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए जनरल चीजें हमने समझा दी है, जिसको मैं आपको फॉर्मूले के रूप में भी बता सकता हूं, लेकिन इसका तरीका फॉर्मूला नहीं है। इसका तरीका हमेशा यही है कि आपको कोऑर्डिनेट याद रहें और आप आसानी से इसको सॉल्व कर लें। अगर लेक्चर पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करके चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाइए और लोगों का भी भला होता रहे और मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। तब तक अगले लेक्चर का इंतजार करती है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।